हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Udit Narayan Vishwakarma और स्वागत है आप सभी का Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको कि आपके जो board of technical education Uttar Pradesh यानी BTEUP के जो D Pharma का एग्जाम होना है उसका क्वेश्चन पेपर का क्या पैटर्न होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट कन्फ्यूजन में है। जो नया सिलेबस आया है इसमें कंप्लीट बताया गया है कि जो आपका क्वेश्चन पेपर का पैटर्न है ये भी कम्प्लीटली चेंज है, पहले की तरह नहीं होगा। तो क्या है, चलते हैं, देखते हैं, बात करते हैं complete detail से। मैं आपको साथ में मॉडल पेपर भी दिखाऊंगा, जो पेपर हो चुके हैं अलग अलग स्टेट में, सिमिलर उसी तरह से आपका भी जो पेपर होगा वो होगा, तो कंप्लीट वो भी मैं प्रेजेंट करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे टेलीग्राम चैनल अपना ओपन कर लिया हूँ Udit Pharmacy का, ये देख सकते हैं, जिस पे दस हज़ार कुछ सब्सक्राइबर हैं। तो अगर आपके फ़ोन में अभी तक टेलीग्राम डाउनलोड नहीं है या फिर डाउनलोड है, आप Udit Pharmacy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है आपके, क्योंकि यहाँ पे जितना भी फार्मेसी से रिलेटेड अपडेट आता है, जो भी न्यूज आता है, जो भी Udit Pharmacy की वीडियो जाती हैं या फिर कुछ और आता है, कंप्लीट यहाँ पे शेयर किया जाता है, राइट। यहाँ पे हम बात करें तो सितंबर में जैसा कि आपका आया था 2021 में नया सर्कुलर, उसी टाइम का यहाँ पे शेयर है, then pin भी है ये, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप D Pharma के स्टूडेंट हैं तो भाई मैं आपका कंप्लीट ख्याल रखता हूँ। बस आपको क्या करना है कि सभी प्लेटफॉर्म पे जुड़े रहना है, then जो भी जानकारी आपको दी जा रही है उसे थोड़ा सा टाइम निकाल करके देखना पड़ेगा, राइट। तो इस पीडीएफ को हम करते हैं ओपन। तो यहाँ पे मेरे पास ये पीडीएफ ओपन है, ये देख सकते हैं कब आया था, क्या कुछ है, कंप्लीट इसमें बताया गया है डिटेल। लेकिन अगर आपको इसको समझने में कोई दिक्कत हो रही होगी, ऐसा लग रहा होगा कि भाई क्या ही लिखा हुआ है, हमें ये सब समझ में नहीं आ रहा है, तो आप एक काम कीजिए, आई बटन पे क्लिक कीजिए यहाँ पे, और एक वीडियो और प्लेलिस्ट होगी कंप्लीट इसमें, क्योंकि ये देख सकते हैं एट्टी वन पेज का है, कंप्लीट मैं एक्सप्लेन करवाया हूँ एक एक पॉइंट को, तो वहाँ से कंप्लीट आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, राइट। यहाँ पे हम आते हैं अभी जो है आपका कि भाई एग्जाम का जो पैटर्न है वो कैसा होने वाला है, राइट। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि guideline for the conduct of theory examination, तो यहाँ पे ये सेशनल और की बात किया गया। हम डायरेक्ट आते हैं बोर्ड या यूनिवर्सिटी पे, तो फाइनल बोर्ड या यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन, ये देख सकते हैं गाइड, यहाँ पे गाइडलाइन है किसके लिए, कंडक्ट का क्या, थ्योरी एग्जामिनेशन का। तो यहाँ पे सेशनल वगैरह का जो भी है वो हम छोड़ देते हैं, इंटरनल वगैरह जो भी है वो तो हम बात कर चुके हैं पिछली वीडियो में, कंप्लीट अगर आप नहीं देखे हैं तो आई बटन में और इंड स्क्रीन पे, डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट पे कंप्लीट आप जा करके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि अभी का जो आपका पेपर होना है, बोर्ड एग्जाम होना है, उसका पैटर्न क्या होने वाला है। तो ये देखिए यहाँ पे आपको सेवेंथ क्वेश्चन मिलेंगे, सेवेंथ क्वेश्चन में से सिक्स करने हैं, कितने भैया, लॉन्ग आंसर लिखना पड़ेगा आपको, यानी ये जो क्वेश्चन मिलेंगे इनका आंसर आपको लॉन्ग में देना है। टोटल कितने नंबर का हो जाएगा, तो तीस नंबर का हो जाएगा। I think आप स्क्रीन पे क्लियर देख रहे होंगे, मैं थोड़ा सा जूम कर देना चाहूँगा इसको, इसको यहाँ से ऐसे करके आप देख लीजिए, राइट। तो ये देखिए, अब इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे शॉर्ट जो है वो कितना भैया, इलेवेंथ है, यानी ग्यारह, ग्यारह में आपको करना कितना है, दस करना है। यहाँ पे बात करें ऑब्जेक्टिव टाइप की या फिर मल्टीपल चॉइस या फिर फिल इन द ब्लैंक या वन वर्ड या वन सेंटेंस, तो ये टोटल होंगे आपके ट्वेंटी, यानी एक एक नंबर के, और इसे सभी को अटेम्प्ट करना है। तो टोटल कितने मार्क्स का हो जा रहा है, एट्टी। अब हम एक काम करते हैं कि आपको दिखाते हैं एक मॉडल पेपर। तो मॉडल पेपर के लिए आपको क्या करना होगा कि अगर Udit Pharmacy के कोर्सेज में आप ज्वाइन है तब तो आपको पता है वहाँ पर भी है और टेलीग्राम चैनल पर भी वो दिया हुआ है। तो हम अपना खोल लेते हैं D Pharma का कोर्स और यहाँ पे हम आ जाते हैं कंटेंट में, आगे थोड़ा सा नीचे यहाँ पे E R twenty twenty live class P D F model paper, इसको हम क्लिक कर लिए। आप अपना एप्लीकेशन ओपन करके इसे आप इजीली ओपन कर सकते हैं अगर आप कोर्सेज में ज्वाइन है तो। यहाँ पे किसी एक सब्जेक्ट का मैं ओपन करता हूँ, किसका करूँ भैया, यहाँ पे फार्मास्यूटिक्स का, राइट। तो ये देखिए यहाँ पे मैं फार्मास्यूटिक्स का एक जो वाकई में मॉडल पेपर है जो अभी अभी पेपर हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं ई आर ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक। तो इसमें क्या है, तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आप देखिए कि ये है session A objective type question कितने हैं, तो भैया यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपके पास मिलते हैं टोटल कितने हैं यहाँ पे फाइव, राइट। और इसी प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं शॉर्ट आंसर, और इसी प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक आ गया आपका लॉन्ग आंसर। तो ये जो भी कंप्लीट गाइडलाइंस है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे है। तो ये जितने भी क्वेश्चन वगैरह हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ कुछ अटेम्प्ट ऑल the question जितने भी हैं, तो सेशन ए में ये कुछ है जो कि पाँच नंबर के हैं, पाँच नंबर के ये हैं फिल इन द ब्लैंक, और इसी प्रकार से कॉलम वाला। तो इसमें कंप्लीट मिला करके आपको कितना देना है, बीस। तो पाँच यहाँ देखिए, पाँच यहाँ देखिए, पाँच यहाँ देखिए और पाँच यहाँ देखिए, तो कंप्लीट ये हो गया बीस। और यहाँ पे भी आप आएंगे तो यही चीज़ें बोला गया है भैया बीस। और इसमें क्या है कि ऑब्जेक्टिव हो सकता है और मल्टीपल चॉइस हो सकता है, फिर फिल इन द ब्लैंक हो सकता है। तो इसी प्रकार से आपका भी जो पेपर होगा सेम कुछ इसी तरह से होने वाला है। ये देखिए मैं टोटल थोड़ा सा ऐसे जूम आउट कर देता हूँ, ये देखिए। और अगर आप एप्लीकेशन पे जुड़े हुए हैं तो ऑब्वियसली बात है कि आपको सभी सब्जेक्ट के, एक सब्जेक्ट के नहीं, चाहे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पे आप क्लिक करेंगे उसका भी आपको ओपन हो जाएगा, उसका भी इजीली देख सकते हैं। और इसका तो एक्सप्लेनेशन भी है हमारे लाइव के क्लासेस में, मैम लोग सब की हुई हैं, तो सभी सब्जेक्ट के यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ आपका क्वेश्चन पेपर का पैटर्न होने वाला है। I hope कि अब आपको क्लियर एंड स्पष्ट समझ में आ गया होगा कि आपका जो BTEUP का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न होगा वो क्या होने वाला है। अभी भी अगर कोई भी डाउट है तो एक बार आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके उस पीडीएफ को, जो मॉडल पेपर की पीडीएफ है उसे देख सकते हैं, या फिर आप जुड़ना चाहते हैं कंप्लीट वीडियो लेक्चर कोर्स में, जो ये कोर्स दिख रहा है आपको सामने, तो इसमें भी आप जुड़ सकते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा बता देना चाहूँगा यहाँ पे जो लाइव क्लास है देख सकते हैं कि अभी तक इसमें 74 लाइव क्लासेस चल चुकी हैं, रेगुलर बेसिस पे क्लासेस चल रही हैं, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी जितनी भी क्लास छूट गई है आपकी इस साल की, टोटल यहाँ पे रिकॉर्डेड फॉर्मेट में अवेलेबल है। कंप्लीटली आप क्लिक कीजिए, देन देखिए। कंटेंट में अगर आप आएंगे तो जितने भी प्री रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर हैं पहले से, जिसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, वो भी यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है। जितना ई आर ट्वेंटी ट्वेंटी लिखा हुआ है इसमें कंप्लीट नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अगर आप नीचे आ जाएंगे तो ये देखिए पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे कंप्लीट दिया हुआ है। ऐसा नहीं कि कोई भी, अगर आप D Pharma के स्टूडेंट हैं तो कोई कंफ्यूजन या कोई और चीज़ें चाहिए ही नहीं आपको, क्योंकि यहाँ पे जो वीडियो लेक्चर है कंप्लीट हिंदी एंड इंग्लिश में समझाया गया है आपको। ओबियसली यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ जो है हिंदी में नहीं मिलने वाला है, और D Pharma स्टूडेंट अगर आप हैं तो आपको हिंदी में लिखना नहीं चाहिए। आपको समझ भले लीजिए, क्योंकि आगे आने वाले समय में एग्जिट एग्जाम और जवाब दीजिएगा, बहुत सी चीज़ें हैं। तो वहाँ पे मैं मैक्सिमम ट्राई करता हूँ यहाँ पे जो भी टीचर्स वगैरह हैं वो सेंटेंस को, वर्ड को कम्प्लीटली हिंदी में वैसे पेन से लिख करके आपको समझा देवें, लेकिन कंप्लीट जो टेक्स्ट है, जो फॉर्मेट है उसका, वो इंग्लिश में ही रहेगा तो बेटर है। आई होप फ्रेंड्स कि ये जो वीडियो है आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर वीडियो यूजफुल है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देन मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आपका जो भी प्रॉब्लम है दिए हुए कमेंट बॉक्स में वहाँ पे जो भी खाली जगह है उसको टाइप करके फिल कीजिए, देन अपना कमेंट हम तक शेयर कीजिए। हमें जैसे ही मिलेगा उस पर मैं तुरंत कुछ ना कुछ रिप्लाई दूंगा या फिर हो सके तो कंप्लीट वीडियो बना दूँ। बाकी एप्लीकेशन से रिलेटेड, कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट कॉन्टैक्ट डिटेल दिया हुआ है।